पंखा बंगर तो इसकी आवाज जो है खलती है गुडिलिंग बच्चों कैसे हैं आप सब ग्यानिस बाले जी क्लास से स्काइप की उम्टीम आप सब को स्वागत है बच्चों शाम को आज एक स्पेशल सेसन जैशा की हर वीक में लगता है टेस्ट पेपर का डिसकसर बटर उन बच्चों के लिए जो टीजीटी और पीजीटी का एसपारेंट्स हैं जो टीजीटी पीजीटी का निकट भुष में एक्जाम देंगे जिनों रफाम डाला हुआ है ग्यानिस बाले जी क्लास सेस उनके लिए बायो का कम्प्रीट सेलेवस लेकर आई है और कम्प्रीट पढ़ा रहे हैं पेट ज्यानिस बाली जी क्लासेस में आपको बाली जी के लिए कुछ स्पेसिफिक चीजे हैं जैसे रेगुलर क्लासेस के बाद बेटा प्रापर टेस्ट पेपर्स ये दो चीज जो सबसे इंपोर्टेट है पहली चीज कि आपको पूरी सब्जेट थ्वाइस क्लास मिलते हैं नमर दूसी चीज आपने कितना पढ़ा है उसको इवैलिवेट करने के लिए आपके पास टेस्ट पेपर यानिकी एक टेस्ट होता है प्रापर टेस्ट सेरीज चलती है बच्चों, बाइलोजी के पूरे सलेवश को मैंने दस भागों में बात रखा है सब्पोस करिए प्लान क्लासिफिकेशन, अनिमर क्लासिफिकेशन, प्लान फीजिलोजी, अनिमल फीजिलोजी, साइटोलोजी, ये पाँच टापिक एंजियोष्पर्म, जेनेटेक्स, बाइयोटेकनोलोजी, एकोलोजी, हीव़न बेलफेर इस दस युणिट हैं मैंने पाँच पहले वाली पूरी पढ़ा दी है छटे युणिट लाइफ हिस्टि आफ एंजियोष्पर्मिक प्लांट चल ला है जिसमें हमने अब तक बेटा मार्फोलोजी वाला सेक्शन पढ़ा दिया है और इस समय वो लाइफ हिस्टिया आफ एंजियोष्पर्म का सेक्शन कंटिनी मिर्शन में हैं और एनाटामी बाकिया बच्छों जो लोग ज्यानी स्पाली जी क्लासेश से सुरू से जुड़े हैं ये क्लासेश लगवक्षे मैंने हो के चलते हुए उन सब को इस शारे वीडियोज जो प्रापर हम यहाँ पर लेते हैं उनकी वीडियो जितनी ही हैं वो उनको मिल जाती हुड़ा पहली चीज उनको फ्रापर क्लास मिलती है दूसी चीज वीडियो उनके ग्रूप में सेन्ड कर दिये ज頭 है तीसी चीज ऑन इस पूरए वीडियोज जो आपकी बॉर्ड पर उसकी उसी राइटिंग में हमारी उसी हैंड राइटिंग में आपको बेटा PDF भी उपलब्द हो जाती है इसके अलावा जो बेसिक बुक्स हैं इंटर्मीडर्ट की जो बेसिक की बात करो हुआ है MP को सिक रमेश गुपता के स्टर्ट नोट्स की PDF जीतना अविलेबेल है वो प्रोवाइड करा दिया जाता है टेस्ट पहले कुछ कोश्चन पहुचा दिया जाते हैं आपके पास और जो सबसे इंपॉर्टेन मैंने बाता है टेस्ट का इवेलिवेशन जो हम आपके साथ करते हैं टेस्ट का डिसकस्ट भी होता है प्रतेक टेस्ट बेटा 125 कोश्चन का हो रहा है दो टेस्ट हमारे पूरे हो चुके हैं तीसरा टेस्ट हमने इस संडे को लिया यानि की कल जिसका डिसकस्ट आज हमने शाड़े आट मजे रखा है आपके सामने डिसकस्ट कर रहा हूँ 125 कोश्चन का टेस्ट इसकस्ट बेटा बहुत सी चीजे हैं कोई एक चीज पर आप नहीं रुक सकते हो बार बार उसी चीजे को बोलता हूँ बार बार उसी चीजे को कहता हूँ बहुत से बच्चे लगातार बैटा जुड़ रहे हैं ठीक है तक सकस्ट लाइफ आप नाम बताएंगे कि आपने कोर्स पर्च़स किया हुआ है Success Life कौन है अपना नाम बताईए अगर आपने Course Purchase किया हुआ है तो उसमें तेस सिरीज की फीज उसी में एड है बेटा अलग से कोई फीज नहीं देनी होती है आपको अगर आपने के उल्टे सिरीज लिया है तो उसकी फीज बेटा 500 रुपीज है और पूरा Course Purchase किया है तो उसकी फीज 15 सोभी ललित तो आपने Course Purchase किया है तो फीज उसी में इंक्लूड है अभी तक उसमें इंक्लूड है आने वोले शमय में जो बच्चे एड़ी में सहन लेंगे उनके लिए क्या ग्राइटरिया होगा वो एक अलाग पाइटर है अभी तक उसी में इंक्लूड है ठीक है क्लियर बात बच्चा तो आप उसी में टेस्ट दे सकते हैं आपके बाश टेस्ट में महुंचता है अब यह बात डिपेंड करती आप पर कि आप इस टेस्ट को किस प्रकार से कम्प्लीट कर रहे हैं आप अपने पढ़ाई को कैसे ले रहे हैं सीरियस ले रहे हैं या बहुत नार्मल हलके में किसी चीज को महसूस कर रहे है हूँ ठीक है बेटा तो बच्चों एक चीज और है जिसको हम आपको बताना चाहते हैं और कहना चाहते हैं आप जो लोग भी बेटा इस समय लाइव हो 12 लोग इस समय करेंट में व्यूज कर रहे हैं आप सब लोग भी अपना नाम लिग सकते हैं और बात कर सकते हैं जुड़ते चलिए लाइक का बटा लाइक जरूर का लिया करें वीडियो को बेटा करेक्ट आइसा मैंने देखा हुआ है कि बहुत से बच्चों के फून आते हैं बाते होती हैं कंटेंट पर जाते हैं कंटेंट देखते हैं चलिए आज का पहला कोश्चन आपके लिए हैं एनिमल क्लासिफिकेशन का बच्चों आईए शुरू करते हैं एनिमल या आर्गिंजम जो वाटर की सर्फेस पर फ्लोट करते हैं वो क्या कहलाते हैं बताओ बेटा क्या कहलाते हैं वो बेटा प्लेंग्टांस कहलाते हैं क्या अगलाते हैं प्लेंग्टांस कहलाते हैं अगर प्लान ग्रूप के हैं तो फाइटो प्लेंग्टांस कहते हैं एनिमल ग्रूप के हैं तो जू प्लेंग्टांस कहते हैं का भेंधिक पेंधोस वह थो नो बाटम पर रहते हैं फिलेजिख वह झोटे हैं जो ओपेन वाटर में रहते हैं और बेटा नेरिटिक वह होते हैं जो एक्टिवलीश भी करते हैं तो आइनसर यहां का प्लैंक टांस रेडिली सिमिट्री डिप्लोब्लास्टिक एनिमल कौन है बेटा रेडियल सिमिट्री भी हो और डिप्लोब्लास्टिक भी हो तो फाइलम बेटा सिलिन्टेटा होते है इसलिए हाइड्रा यहाँ पर लगेगा बेसाइड्स एनिलिडा एन आर्थोपड़ा Metamorism किस में पाई जाती Metamorism means Segmentation किस में पाया जाता है Enilda को छोड़ दो Arthopada को छोड़ दो Segmentation किस में पाया जाता है ठीक तो हम लोग कहेंग Corridata में Segmentation present होता है Molluska और Echinodermeta में Segmentation नहीं present होता है Sestoda Terbilaria, Trimetoda Sestoda ये तीनों ही classes होती है Platamethes में जहां पर Segmentation नहीं रहता है Troco for Larva किस में present होता है Troco for Larva दो जगह में मिलता है Enilda में और Molluska में भी Troco for Larva हमें इन दो places में मिलता है ये याद करना पड़ेगा Troco for Larva आज हम आपको लिख कर देते हैं कि Larva की हम लोग sheet एक भेजेंगे उन सब को याद कर लेंगे आप अलग से ठीक है कोई confusion हो, कोई दिक्कत हो तो बोल दिया करो मैं बोल दूँगा बेटा Deuteroy Storms किसे कहते है आपको पता है बेटा हम सर यहाँ पर एक स्टड़ी पढ़ते हैं अगर मैं का हो तो इसको मैं नाम दूँगा बेटा कैसे एक्स्प्रेम करेंगे हम यहाँ पर बताएंगे थोड़ा सा छोटा हो गए ठीक बेटा आई है क्या होते हैं दूटोस्टो मैंने बताएं बेटा इन्वेजिनेशन होता है देखो इसे बेटा ब्लास्टो पोर कहते हैं क्या नाम देते हैं बेटा ब्लास्टो पोर अगर बेटा ब्लास्टो पोर माउथ डेवलाप करता है तो प्रोटोस्टोम्स कहलाते हैं ब्लास्टो पोर से अगर बेटा mouth बनता है तो proto-storms कहलाते हैं blastopores एगर Ns बनता है तो ये D2 storms कहलाते हैं ये वेटा Siarie सम्सक्राइबाटा होते हैं तो एक्जाम लेटा देख लो ये वेटा एनिलीटा dead आर्थो पोड़ा और मोलस्का होते हैं मेरा क्लासिफिकेशन वहला जब आप वीडियो देखो कि बेटा तो आपको इस सारी चीज में बहुत अच्छे से एक्स्प्पेन मेंने किया वहां मिलेंगी यहां एंसर पेटा आपको एक करनोडर्मेटा फिर लार्वा या वेलिगर लार्वा किस फाइला में प्रिजेंट होता पच्छा सिक्स्प्रंबर है वेलिगर ट्रोकोफोर लार्वा दोनों ही पेटा फाइलां मोलस्का में प्रिजेंट होते हैं विचिज एन एक्टो थर्म या पाइकलो थर्मल बेटा हुए होते हैं जिनके बॉडी का टेंपरेस्टर जो होता है वो constant नहीं रहता है variable होता हूँ पाइपलो-thermal कहलाते है ठीक है तो यहाँ पर बैटा lizard lizard जो होंग बैटा यह पाइपलो-thermal होंगे जिने बैटा हम लोग heterothermal भी कहते हैं जिनकी body का temperature constant नहीं होता है variable होता है और बाकी बैटा birds और mamers दोनों homo-thermal होते हैं इसलिए birds, pigeon, rabbit, camelea सब homo-thermal है triploblastic animals triploblastic animal बैटा phylum plate helmanthis से सुरू होता और आगे तक जितने animals होते हैं सभी triploblastic होते हैं first triploblastic animals बैटा platy helmanthis हैं क्या चीज उसमें special में बैटा क्या होते हैं उनमें bilateral symmetry भी पाई जाते हैं यहीं इसका पहला अंसर होगा जितने भी triploblastic बैटल स्मेट्री प्रिजेंट होते हैं पहला platy helmanthis हैं टू सिलोम नहीं होते हैं जिए second answer नहीं लगेगा बैटा सभी बैटा हाई पावर अभी जनेरेशन होती हैं हर्जेगा होती नहीं है इसलिए आंसर बैटा फर्स्ट लगेगा जो शिंकोना की छाल से प्राप्त होती है ठीक है बैटा तो मनेरियल फीवर कुनेन से ठीक हो जाती है चागाज डिजिस कौन कॉज करता है बैटा चागाज डिजिस कॉजड बाई ट्रिपनो सुमा कुरुजाई प्रोटु जो अवाला जब आप सेक्शन देखो बैटा कम्प्लीट स्टेडी यहां पनों ने किया हुआ है बच्चों जो लोग व्यू कर रहे हैं और लोग लाइक कर लें तो बेतर रहेगा अच्छा रहेगा चागाज तो यहां पर बैटा ट्रिपेटरस्रोमा कुरुजाई ठीक है ट्रिपेटरस्रोमा वाइवेक्स कुछ होता रही है गैमियन से स्लिपीन सिक्नेस हो जाती बैटा विच यूनिसल आर्गेंजम है इस मैक्रो माल नुकलियर्स फार्ट्रॉफिक फॉंक्शन एन वन याट टू माइक्रो नुकलियर्स फार्दा रिप्रोडक्शन पैरामिशियम के दो स्पेशल करेक्टर होते बैटा पहला स्पेशल करेक्टर होता है कि इस पैरामिशियम में बैटा दो स्पेशल फीचर्स हैं है ना एक डाइक केरियाटिक होता है सब्सक्राइब दूसरा सिलेटेट होते हैं और इसका बाइनरी फीजर होता बैटा तो डाई केराटिक बताओगे और बाइनिकुलेटेड बताओगे ये दो फीचर्स पारमिस्चम के यहने सिलेटा के सबसे इंपोर्टेंट होते हैं कि ट्रिप्रनुष मां क्या क्वाज करता बैटा स्रिपिंग सिखनेश कहोगे जिसका केरियर सी सी फ्लाई होता है हर एक कोश्चन में दो कोश्चन को निकाल लो कोश्चन काम बन जाता बच्चों ब्लेक वाटर फीवर प्लाजमाडियम फैल्सी पेरम से ब्लेक वाटर फीवर होता है प्लाजमाडियम फैल्सी पेरम से ब्लेक वाटर फीवर कहते हैं फैल्सी पेरम में मैलिगनेंट डिथ होती बैटा इसे मैलिगनेंट फीवर भी कहते हैं you cerebral malaria cerebral fever केतेमिट इंध यह सबसे घातक होता है हे दो हीमोर्जैन फाउंद इन वालिया इस पुरुड़िश्ट बाइं आक को बताना दा हीमोर्जैन किस से बंते हैं हीमाफ हीमोगलोविन तो हीमाफ हीमोगलोविन से हीमोजैन मनते हैं आकको मालूम रहुत आसान से कोई दिख् सब्सक्राइब जो rais जोट oldest और था रीड़ केकि चोटा टाअीज blond वायर फलेजिलेटेट किण अक्ट ventil दो पाइजलेटे अट्रीजन चर्प्लेटे से और गरम लोगेशाद जी के बिक बाएट कुपररिंध अनुक्त समनुपाइब को'll विटनअ क्ले मिलेट थे कि प्रिवेंघ ती है बने baik एक बने नेड़ा तरा सिफिनों फैंहें वह उतली है तरफ ज़न्त श्लीज़ ने रियर के बुरुत sharp एधिन्टिशन आफ आंटॉमिवा हेस्टोमिटका से आमीबिक डिसिंटरी होती एधिस होती है यह वाटर बॉर्न डिजीजेज है तो इसको कैसे रोका जा सकता है करिये पूछा जाए और तो आप पता सकते आवार्डिंग किसिंग लो आवरें क्रोथ आपेशन नो अंड कंटेमिनेटेड फूड अगर बेटा हम पानी से बच जाएं भोजन से बच जाएं तो बटा इससे हम रोख सकते हैं तो वाटर के कंटेमिनेशन से होता है दानसार इसका थर्ड होगा मेरे बच्चों करेक्ट यह बटा कैसी डिजीज है वाटर बॉ करेक्टर इसका रिजीज होती है जो पूछी आती है प्रिजन साथ टू ताइब नुकलाई करेक्टर सिजा विच पूटिस्टिंस इस सिली अटका करेक्टर है से लेक्टर मदब आप क्या को गटा वही बाइनुकलेटर है ना परमेशियम जो भी आमनों पताया है वही आपको पता है बहुत अच्छे से जानते हो बेटा हीवन के लिए प्लाजोनियम की कौन सी स्टेज इंफेक्टिव होती है इस पूर जोइट होती है इस पूर जोइट सबसे पहले अपना जीवन चक्र कहां शुरू करती है यक्रत में लीवर में इसे एक्जो एर्थूसिट इस साइकल कहते हो तो इस पूर जोइट बेटा कहां पर इंटर करती तो आपका जवाब क्या होना चाहिए बेटा सबसे पहले लीवर में प्रेविश करती है और फिर बेटा आरवीशी में साइकल चलाती है तो हीवन में बेटा हम कह सकते हैं पहले लीवर में साइकल होती है फिर बेटा RBC बहुती है लिवर में क्या प्रवेश्च करती बेटा बहुत अच्छे सालाइब से करे समझाई इस्परोजवाइट यहाँ पर फिर बेटा इस्परोजवाइट से क्या बनते हैं मीरोजवाइट और वो पेटा मीरोजवाइट इस्परोजवाइट फिर बेडी से क्या बनते हैं गेमीटो साइट और फिर बेटा फिर मेल एनाफलीस के लिए इनफेक्टिव इस्टेश होती है लाइक करते हैं बेटा लाइक करते रहे बच्चों मैंने बार बार कहा है कि हम लोग जितना पढ़ते हैं, उत्र ही हमारे लिए जरूरी है इवैलिवेशन, आप जहां भी पढ़ते हो, जैसे भी पढ़ते हो, बहुत जरूरी होता है कि आप अप्टे आपको कैसे यह एह सास दिलाओगा कि मेरी पढ़ाई बहुत अच्छी चल लगी है। इसके लिए बहुत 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 इंपर्टेंट होता है टेस्ट देना, आप घर में बैटकर टेस्ट दे सकते हो कोई किताब उठाई, पॉस्चन निकाले, टेस्ट देना सुन कर दिया है, ठीक, फोटिंग एक हैलक कोचिंग आपको वो चीज बताती है जो आपको सिस्टम मेलाती है कोचिंग आपको वित्वान नहीं बनाती है विध्वान खुद बनना परता है थो फड़ना खुद परता है दो बातें बहुत ध्यान लखना जो मैं आकसर बताता हूं कि आप बेटा जब तैरी कर रहते हैं एक बेसिक बुक कोई भी इंटर्मीरेड लेविल के भी हो वो बेटा आपको अच्छे से पढ़नी चाहिए हम सब के नोट सोते हैं हम सब के नोट सोते हैं हम लोग उसे देते है लोग ठमजाते हैं लोग पढ़ाते हैं बच्चों एक किताब आपको हां वोट देकर आ गए एक ही दिन कले गये थे सुबह गये थे सामको आ गये तो यह बटा ध्यान रखने की ज़रूत है ठीक है अच्छा को अगला कुछान है तक कैजुवल और कॉजल आप जामा काला आ जानते हो अच्छी तरस बेटा लीश मानिया डोनोगो नहीं काला अजर काज करता है ठीक है प्लाजम ने वाइबेक्स मालेरिया काज करता है वाचरिया बैंक अफटाई फाइलिया काज करता है और ट्रेपनोस्रों मालेविंशी से काज होता है फीवर ठीक ता एपीडमिस साव इस्पंज इस मेड़ पाफ इस्पंज में पीड़रिया को साइड से बढ़ा होता है इस टेस्ट में मैंने लगभग सभी फाइलम को चुआ है और लगभग 10-10 कोशन सब फाइलम के डाले 9-10-11, 9-10-11 करके तो सभी फाइलम को टच किया है 10-10 कोशन, 12-12 कोशन, 8-3 9-10-11, 9-10-11 करके हर फाइलम से हैं और आपके बहुत अच्छा सा पेपर आशा निशा अच्छी कोश्चन, आज परका सब्सक्राइब हैं छे कोश्च्र भी अच्छा किया है 125 में 125 में 120 वेटा highest पताँ है आ मारें कि आ अपने सकौर किया है किसी ने 120 बहुत अच्छी बात 120 स्कूर अच्छा होता है और आप इसे करते रहेंगे तो निश्चित सफलता मिलेगी सफलता तो मिलनी तह है नहीं कहा ना आप सबसे पहली चीज सबसे पहली चीज होती है आपका बैटा पढ़ना पहले आपको अपना पढ़ना है आपको अपना पढ़ना यह बहुत इंपोर्टेंट है अगर कोई कहता मैं पढ़ा दूँगा आप सेलेक्ट हो जाओगे ऐसा कभी नहीं होता मेरे बच्चे ठीक ही नहीं होता है नोट्स कैसे बना है नोट्स के लिए टॉपी के हीदिंग डाली है ठीक और उसके लिए सबसे पहले ज़रूड़ी है कि कोई भी एक किताब जो उन्षॉड मार्केट में है उसको देखो और यह देखो कि उस चैक्टर में किस लेविल पर कोश्चन आ रहा है और सबसे लेट 12 वाली किताब को पूरा करो बेटा MP को सी गमेज गुपता या आपके पास कोई भी किताब एवलेबल होता है वो बेटा सबसे पहले पढ़ो सबसे बेसिक बुक है उसके बहुत कुछ मिलता है उसके बाद उपर चलने की कोशिज करो फिर PGD के लिए बेट बेटा लाइन बाई लाइन की बात रही है बात बेटा लाइन बाई लाइन की नहीं है हर कुछ पढ़ना होता है आपको चीजें आनी चाहिए और जब आ जाएंगी तब आप कोश्न निकालना चाहिए थिओरी में सबसे इंप्रटिन चीज होती है हाँ आलोग हम समझ गह थे तूम भूल लहा हो कैसे वा आलोग बढ़िया हो कैसा चला सरकुछ तूड़ा किताब को लाइं लाइं पढ़ता थे कोश्चन निकालना आना चाहिए आपको ठीक आपको कोश्चन निकालना आ चाहिए हाँ स्टार्टर्स बनाई जाते हैं, उसे बनाना चाहिए, उसे बनाना चाहिए, देखो बेटा, आप जितने ही लोग यहां पर में जॉइन किये हुए हूँ, कोई एक लेक्चर सुनो मेरा, एक घंटे का सवावन, एक लेक्चर सुनो, और जो मैंने बोर्ड पे लिखता हूँ, उ जो भी लेक्चर में पढ़ा रहा हूँ, जो भी लेक्चर में पढ़ रिया है, उसके बाहर से कुछ नहीं आना है, मैंने तो खुब रीड किया है, ठीक है ना, देखो आलोग जी कह रहे हैं, पांच बार उन्हों आरके पिलाई सालब कर ली है, है ना, फाइव टेंस आरके किताब है, आरके पिलाई पांच बार, यह पीजी टी बीट कर देंगे, बेसिक्स वहीं है, बेसिक्स बड़ा वहीं है, डाइजिस्च न बहुत बड़ा चैप्टर, इसमें कुछ नंदेह नहीं है, बहुत छोटे, बहुत बड़े, हर तरह की कुछशन्स आते, आप ताल ल यहीं तो हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं, चलिए आगे बढ़ते हैं, which is the inherent aperture in sponge, इन हेरेंट मतला बेटा, देखो, यह होता है, sponge, ऐसे बनाते हैं, आसकुलम, इन अपर्चर को क्या नह देते हैं, आस्टिया, तो जो आस्टिया होते हैं, वहीं माउथ होते हैं, वहीं इन हेरेंट अपर्चर होते हैं, ठीक, अब कोश्चन यहां पर यह दिया गया है, ऑस्टियम, ठीक, वाकि और भी चीज़े मिल जाती हैं, तो जब हम एसकान टैप कैनाल सिस्टम पढते हैं, तो हम लोग यहीं लगाते हैं, आस्टियम, अपर्पाइल, हाँ, यहां पर अर्सकुलम है, इसे एक्स हैलेंट यहां, आउटर पूर कह सकता है, इसकी इस कैब्टी को पारगेस्टिक कैब्टी कहते हैं, इसको इस्पंज साइड से लाइन होती है, तो क्या कोश्चन दिया जारा है, हाँ, उसको पता है, उसे आपको करना चाहिए, समझे बेटा, अरे बरूर्ण मैंने पीडिया भेज दिया भी, खोल के देखो, आपका पीडिया पढ़ाओगा वाट से पेटा, बरूर्ण, इन कोश्चन का पीडिया मैंने भेज दिया है, उसके बाद मैं डिसकस कर गहा हूँ, लेकिन हाँ भी भेजा होगा, देखो, फ्लैजिलेटर लारवा, आप स्पंजीज बेटा, एमफिबलास्टूला होता है, प्लैनिरिया बेटा, कोई लारवा नहीं है, प्लैनिरिया तो ये एनिमल ही है, प्लैनूला बेटा, ओविलिया में लारवा है, हाइड्डूला भी ओविलिया में मिलता है, ठीक है बेटा, अनुक होता क्या है कि नोट्स सही हैं कोश्चन भी शही हैं इन किसी भी बच्चे को सेलिक्ट होने के लिए उसको एक बेसिक बुक पकड़ने चाहिए उसे किताब को ऐसे थियोरी बेसिक पढ़ना ही पढ़ेगा और पढ़ना ही चाहिए और जब वो किताब एक बार आ जाती न तो उसे थारो नालिज हो जाता है फिर वो बेटा नोट्स पढ़ाता है तब उसे बेटा हमारी नोट्स अच्छे लगेंगे तब हमारे शॉर्ट पा सताते हैं तो कई बारा बेटा हां यह बजूर धियान रखना हमारे द्वारा वो टॉपिक पढ़ाने से या तो पहले पढ़लो यह हमारे पढ़ाने के ठीक बाद पढ़लो बहुत लंबा गैप मत करो वो किताब की तेयोरी आपके लिए बेटा समझना बहुत मुश्किल हो जा कि थोड़ा सा आपको बहुत बच्चे बहुत तरेस बच्चे आते हैं यह बच्चे ओभी आते हैं जिनके 125 कोश्चन में 40 45 50 कोश्चन ही सही होते हैं तो उस पाइंट आप बढ़ेगा ना कि आपको बेसिक पढ़नी के भी ज़रूवत है और आलोग जब हम यह देखते हैं क नोर्स पढ़ता रहें आगे निकल जाएगा कांटिमिर्शन यह बनाए रखे तो होता कि हर एक के लिए काम करने का तरीका भी अलग लग होता है तो जब हम लोग यहां खड़े उपर बोलते हैं तो इस बात को इस बात को लेकर के बोलते हैं हम किसी पटिकुलर एक इस्टि पढ़ेंगे यूटूब पर मेटर पढ़ा होगा 10, 15, 20, 20, 50 लोग और देखेंगे तो उन सब को एक गाइडलाइन मिल जाता है यहां मेरे तो 60 कोश्चन ही चाहिए हो रहे हैं मुझे थोड़ा सा ज्यादा करना पढ़ेगा तो ठीक रहेगा ठीक है नहीं संगीता संगीता मेरी सारी वीडियो यूटूब पर नहीं मिलती पेटा यूटूब पर हर चैप्टर के एक यद दो वीडियो मिलती हैं बाकी कोर्स पर्शेस करना होता है और कोर्स पर्शेस करने के लिए स्काइप एमटी एप डाउनलोड करोगे उस एप को डाउनल 97-97-92-169-169 एक आफिशिल लंबर है इस से बात करके सारी जानकरिय प्रात कर सकते हो आज बेटा एक बच्चे का फोन आया गोराकूर से उसने मेरा एक वीडियो फर्स्ट रैन देखा मैं पूछ लेता हूँ न कि फीस किता हाँ संगीता ये तुम्हें बहुत अच्छा कोशन पूछा फीस कितनी है फीस तो लाजवाब है लोग हमसे कहते हैं अकसर कहते हैं और और ये देन आलोग की है आप लोग जो आज लोग को देख रहे हो फीजिक्स वारियर करके बच्चों ये अगर मैं कहूं कि मेरी क्लास की सुरुवात कराने वाले योद्धा कौन है तो ये फीजिक्स वारियर की आलोग अग्योतिज जी ही है इनिन मुझसे कहा कि सर पढ़ाईए अकसर मैं आपको सपना तिवारी की बात करता हूँ तो सपना तिवारी साय दिन की सीनियर थी उन्हों पूछा होगा तो आलोग ने सजिस्ट किया होगा तो बस वहीं से ये ज्यानिस पालिजी क्लासेज की स्कैप युम्टी की गाड़ी तो सुरुवात करने वाले आलोग जी हैं बाकी पहला अड्मिशन शपना तिवारी का रहा फिर ऐसी कुमार जी थे और क्या नाम था हुशा ऐसी लोग जुड़ते रहे बटाएके करके तो आलोग हमारे बहुत पुराने स्टुडेंट हैं बहुत प्रिय रहे हैं और बच्चा अगर मैं ये कहूँ कि मेरे लिए आलोग प्रिय थे तो आलोग मेरे लिए बहुत से बच्चे प्रिय रहते हैं बट किस स्टुडें ने टीचर को प्रिय कहा है वो एक बहुत बड़ बहुत कम लोग है बेटा आज के समय में, क्योंको टीचर और स्टूडिन का जो रिस्ता है ना, बहुत ही बहतर रिस्ता होता है, बस निभाने वाला चाहिए, आलोक उनमें शेक रहे हैं, इसलिए बार बार उनका नाम लेना भी पड़ता है, ठीक सर, अभी शेक सेलेक्ट इन सेलेक्ट तो होते ही बहुत से लोग, तो बच्चों चलो, ये बात हैं, हाँ, हाँ, संगीता, संगीता थी ना भी, जो पूछ नहीं थी, संगीता परजापती, सर, फीस कितनी है, मैं जरू बताऊंगा बेटा, फीस, फीस की बात पे तो मैंने आलोक की तारीफ कर डाली थी, तो मैं आलोक से पूछ रहा था, बताऊंगा फीस कितनी रखी जाए, तो इन्हों ने कोई जवाब दिया नहीं सही रंग से, फीस के बारे उन्हों कुछ बोला ही नहीं, फिर एक दो लोगों सावर पूछ करके, हमने फीस बेटा उस समय, पंदरा सव रख दी थी, संगीता, संगीता पुछेंगी सर, यह जो पंदरा सव फीस है, वो कितने दिन की हैं, गवरी प्रसाथ करने सर आपकिसी कालेज का प्रोफेशर हैं गया, वैटा मैं कालेज का प्रोफेशर नहीं लुगि मेरे बहुत सेปच्चे कालेज में प्रोफेशर है, मैं डॉक्टर तो नहीं बहुत से बच्चे में डॉक्टर हैं आ लोग इस समय जो फिजिक्स वारियर्स करके आपके सामने कुछ लिख रहें हैं अब ज़्यादा तो नहीं कहेंगे अगर इनका नंबर आपको मिल जाए तो आपको बताएंगे बहुत काम आते हैं हमारे साथ क्यों आ लोग आज हमारे सौभाग्ये हैं जो यह आ गए हैं अब शेख क्यों अब शेख स्वरी आ लोग प्रोफेशर क्या होता है एक टीचर के अंदर आत्मियता होने चाहिए एक टीचर के अंदर स्टुडेंट्स के प्रतिप्रेम होना चाहिए एक टीचर के अंदर या कह सकते हो किसी भी बेक्त के अंदर किसी भी बेक्त के अंदर की बाद बहुत लौँ मेटा किसी भी बेक्त वाले कंदर तो बहुत ही ज्यादा बेटा हो नालेज होना चाहिए इसका इसका नालेज नहीं है कि वो पढ़ाता सब्जिप्ट बहुत अच्छा है वो हर तरह से इसे काबिल हो कि सामने माले को समुचित रास्ता उचित रास्ता दिखा सके तो संगीता फीष कितने को बीटा पंदराशो अब शवाले कितने दिनों की क्यों संगीता तो बोल दें कितने दिनों की हैं ऑगीता बेटा यह फीष आप लोगों के लिए जब्ता का अब सेलेक्टना हो जाएं तब तक के लिए एक साल दो साल तीन साल अभी तक यही नियम है आलो कि एक बात और बताओं क्योंकि काफी समय से बात नहीं हो पाई आलोग देखो आलोग कहा है 15 सा बहुत कम है अरे तो पंगले उस समय बता देते तुम हम 4,000 कर देते तुमने फीष तो बताई नहीं कितनी करनी तुम्हें ने रख दिया ने चलो कोई बात रही है कम है फीष जानते ओ आलोग क्या कुछ दिन पहले इस फीष को 2100 करना चाहो मैंने एनाउंस कर दिया ख्लास में चलते हूँ गर में बच्चों क्या कहा तो आलोग जानते होसे क्या हुआ हूँ सालिय शाहु आपसे भी बात करते है भी तो आलोग बच्चों का हा पापा इस 600 क्यों बढ़ा रहे हो यही रखो तुमने का मैं एनाउंस कर दिया है तुमने का अच्छाम 600डिस्काउंट कर देते ते अभी किस और रखे श्यूश्य्य क्योंकि यालोग तुम्हें याद होगा एक बात मैंने कही थी कि पंद्रह सव रुपए फीस केवल पचास इस्टुडिन के रहे में रखोंगा उसके बाद मैं बढ़ा दूँगा याद है तो जब जब पचास इस्टुडिन के मैंने बढ़ा दिया मैंने का चलो अब ठीक हो मैंने एक दिन एनॉंस कर दिया एकटीस और उपए है तो बच्चों नो मुझे मना किया नहीं आप जो है पंद्रह सव रुखिए और जब सव हो जाने तब करिएगा अब बताए घर के मेरे बच्चे हमने का तुम्हें नहीं खाना तुम्हें रबड़ी नहीं कहने गया तो मैं मतलब आश्चर में पढ़ा कि चलो ठीक है तुम लोगों की सही तो बेटा मैंने उसे पंद्रह सवी रखा 21-600 कर दिया वह पंद्रह सव फिर वापस आ गया तुम्हें बढ़ा दी लेकिन फिर भी नहीं बढ़ी चलो यह सब चलता रहता तो पहली चीज संगीता उसमें बहुत कुछ अबलेबिल है बहुत से चीजें जो आपको बताऊंगा मैं आगे चल कर दिया और सालिन शाहू कहते हैं सर आपके नोट्स कैसी मिलेंगे तुम ने कहा बेटा आपको कोर्स पर्शेस करना होगा तो जब कोर्स आप पर्शेस कर लेंगे तो सब कुछ बात कर लेंगे इस पिक्यूल्स किस से बनते हैं कोश्चन है इस पिक्यूल्स का मदला बेटा इस किलरोड ब्लास्ट कहते हैं अरे रासीत पगले तुम रों किसी दिन मैंने कहा ना अच्छा एक चीज़ मैंने अच्छा एक चीज़ मैं बहुत अच्छा देखता हूं कि मैं कुछ बोलू हमारे अपने बच्चे ही जो हमारे जुड़े हुए हैं सारा मैसेज कन्विंस कर देते हैं अब आस्तूस कहते हैं सर का कोर्स पर्षेस करके समिल जाएगा यह बहुत पॉजिटिव मैसेज लिखते हैं है ना और इन सब के पॉजिटिव मैसे से हमें बहुत सहुलियत रहती है कि मुझे बहुत ज्यादा बोलना नहीं पड़ता है तो इसकी पेड़ फीस कितनी है साल नी यह देखो रिखा पंदरास रोपए पंदरास रोपए एक बार दे दो फिर फुरसत हो जाएगे एक बार पंदरास हो दे दीजिए पूरा कोर्स कंप्लीट कोर्स सारे वीडियोज सारे टेस्ट पेपर सारे पीडियाफ अभी तक बटा यहीं फीस है अब की जब बढ़ाएं तो गर में बच्चों से पूछ कर बढ़ाएं कितनी बढ़ा दें आलो तुमसे भी बात करेंगे कितनी र सबस्ते हलां तो तक फmb 9 पायनफ फेरा का क्लासिफिकेशन है मैं तो फाइलली की फ्रिटा कर चैसे पर गया गया है here है और तीन क्लासिज यह पैसली के अलाको भ्लास्ट के इक्लसिफिकेशिभी यह है यह कैलको ब्लास्ट अगर होती है इसकेलोब्लास्ट के क्लासिफिकेशन है इसलिए इसकेलोब्लास्ट यहां एंसर लगेगा अगर क्लास कैलकेरिया कहते तो एंसर कैलकोब्लास्ट होता क्लास हेक्जाकिटनिलिडा कहते तो वो सिलिकोब्लास्ट होता सिलिका के बने होते हैं इस्पंजिन फाइबर के बैटा क्लास डेमोइस्पंजिया में बने होते हैं तो तीन क्लासिज हैं कैलकोब्लास्ट कैलकेरिया हेक्जाकिटनिलिडा डेमोइस्पंजिया में इस्पंजि आगे पढ़ते हैं, नेक्स्ट टॉपिक पर, कालर सिल किसे कहते हैं, तो क्वाइनो साइट सिल को बेटा वलोग, कालर सिल कहते हो, कालोनियल इस्पंज किसे कहते हैं, ठीक, कालोनियल को रहता है, लीको सुलिनिया बेटा है, कालोनियल इस्पंज है, हेलो हाँ बता है ठीक है वे तो यू को सोलिनिया बेटा जो है यह कालोनियल स्पंज होता है कालोनिय होता है सिंगल इंडिजियाल कोलिंथर्स कहते है चलिए तो यह लेको सुनिया लग जाएंसर यू प्लेक्टिला बहुत बढ़ीए कोश्चन है देखो ध्याद से शुनिया बेटा यहां बोला तीन के लिए लिए गाहां बेटा क्लास है क्लास। है यह लीड़ा के लिए गेहरे पानी रहते हैं और इसली मेटा है आई यू प्लेक्टिला पाया जाता है तो यू पिल्टिला फॉनिन दा डीप सीवार्टर आंस और इस दा सेकें यू फ्लिक्टल विनस फ्लावर बासकेटि कहते हो बेटा जो गिफ्ट किया जाता है जापन में at the time of marriage, live together till death कहा जाता है और सुब कामने दी जाती है विवाग के लिए regeneration ability of sponge is due to conscious cell होती बेटा Archeocytes कहते है इसे बेटा totipotent cell कहा जाता है single cell is single cell is single cell can produce complete organism उसे Archeocytes कहते है अगर बेटा इन सिलेंटेटा की बात होती ही तो कहते है inter-station cell is totipotent cell अगर human body की cell कहते है तो stem cell is totipotent cell हम लोगों की embryonic stage बेटा इस्टेंचल पाई जाते हैं उनको अगर हम बेटा store कर लें तो that stem cell can regenerate entire organ and any organ अब दा बाटी है आगया question classmate बेज डानदा बेटा specule तो 30 question होगे बेटा अमारे सिलेंटेट्स कैसे होते मेटा डिपलो ब्लास्टीक होते हैं डबल लेड होते हैं embryonic layer में largest nematoblast कौन सी होते मेटा इस टीनो टील्स बेटा जिने penitent कहते हैं यह largest होती हैं डेश्टोन नीम जीने से वाल्यवेंट कहते हैं यह सबसे छोती हैं यह बेटा सबसे बड़ी होती है नंबर एक, नंबर दो, नंबर ती, नंबर चार, पेटा, सिलिन टेटा में लगो 30 प्रकार की नेमेटोसिस्ट पाई जाती है, 30 टाइप से, हाइड्रा में चार प्रकार की होती है, उन चार प्रकार में सबसे बड़ी ये होती, नंबर एक, नंबर दो, नंबर ती, नंबर चा प्रहें विलाओं करूं प्रहें पहला अंसर रहागा ना, माउथ, ठीक है, एनस दिया ज़रूर है, माउथ एक टेजिनस कहलाएगा, ओके बैटा, नेक्स्ट गॉस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् च्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् क्लूरिला होता है जू क्लूरिला कहते हैं पल्मेटो हाइड्रा विरिडिश्मा उसका नाम है पल्मेटो हाइड्रा विरिडिश्मा या क्लूरो हाइड्रा विरिडिश्मा ओक्या बेटा फिच निमेटो ब्लास्ट, क्वाइल अरौन दा प्रे, मैंने का था वालवेंट, जो सबसे छोटी होती है, वो प्रे के चारोली पढ जाती है बेटा, नीडोम क्ये से कहते jest गुरुपाइब नेटोबलास्ट को बेठा नीडोम कहा जाता है ये टेंडिकिल्स में प्रिजेंट होती है पालिफ आफ अविलिया इस पालिफ फार्म बेठीं अविलिया की निूट्रिटीज जाएड होती है पॉलीफाम सर्दियां, और टार के निरु पी आपजे यह बस्काइट, ब conceived कि धी जती है यहां माुथ होता है, टेंडिकिल्स होते हैं वे नहीं होता है ciao, यह बता है लाइक होती है फाइसेलिया में पाया जाता है फाइसेलिया को वेटा क्या नाम देते हैं हाईस्ट मार्स 120 कोश्चन आये हैं इसमें 120 कोश्चन ठीक चलो रिप्रोड़क्टिव जहां भी कोश्चन कहते हैं इम लोग रिप्रोड़क्टिव की जब बात आती बैटा तो कौन से जॉइड होते हैं गोनोफोर्स ठीक है कौन से होते हैं गोनोफोर्स अब गुरुप आपदा जॉइड को लोग कोर मीडियम कहते हैं और निट्रिटिव जॉइड को लोग गैस्टो जॉइड कहते हैं मेडूशा उसमें पाई नहीं जाती बैटा ठीक यह कुश्चन बनाए हुए हैं प्रीवेस एक्जाम के भी इसमें से कुछ हैं तो ज्यादा तर कुश्चन फ्रेम डेमिटा फ्लेट ओंस कैसे होते हैं इसमें से कौन जो फ्री लिविंग में पाया जाता है यह इसे ब्लड फ्लू कहते हैं इसे लिवर फ्लू कहते हैं इसको बैटा टेप पॉंस कहते हैं जो पहला लारवा होता है सबसे बाहर के और 21 एपिडर्मर सेल्स होते हैं जो छह रोज में फाइब रोज में प्रेजन्ट होते हैं यहीं फ्री लिविंग होता है फ्री श्यूमिंग होता है मीरा सीडियम के बाद बैटा मीरा सीडियम होता है इसपरोसिस्ट रेडिया सरकेरिया मेटा सरकेरिया यह लारवा की सिक्वेंस होते हैं सिस्टी सरकस अप्टिम्या डेबलब इंटू सिस्टी सरकस लारवा को बैटा ब्लेडर वर्म लारवा कहते हैं यह लारवा बैटा पि उस मांस को यह उस फ्लेश को हम सब बेटा क्या कहते हैं मीजली पार्क कहते हैं मीजली पार्क कहते हैं वो बेटा इन्फेक्टेड होता है राजेश्र कमिष्ठी नमस्ते शर कैसे हैं राजेश्र कमिष्ठी इसलिए मीजली पार्क कहा जाता है है न तो आंसर हो गया स्वेश् प्रिश सीलेटिर बोलो ना मेरा सीलेटिर मेरा सीलेटिर मेठी से रिपीट हो गया कौशन कह सकते हो dropping of gravid proglator को क्या करते हैं appleuses कहते हैं और पेजी किसे कहते हैं honored tomi किसे कहते हैं सारे कौश्चन, और पेजी मतलब होता है lichosum को और पेजी का आरगनल कहते हैं से और पीडोजिनेशिस लारवा अंडरगो सेक्सवर प्रड़क्शन इसकाड पीडोजिनेशिस ऐसा एंबी स्टोमा लारवा में होता है जो एंफीवियन से मेहलिस ग्लैन वेटा रिप्रड़क्शन से संबंधित होती है टेपम में पाई जाती यूनिशलर होती है किसका था पूछना पड़ेगा मुझे भी याद नहीं किसका था ठीक है आपका कितना है है छुनिशाइड हम पेञाएं सोलीनो्शाइड है हला कि भी इस अपक्शस में प्रिजन्ट होती इन दोग फ्लैंसल कह देते हैं हम लोग जो प्लेटी हेलम फिर फिर्थीज में पाई जाती है और रिशीव करते हैं, इस्पम्स फ्राम दा अनधर फेशियोला, इस्पम्स फ्राम अनधर फेशियोला, देखो देखो, कोश्चन है, 316, देखो अइसा रहा ना, कि कोश्चन पेपर के देने में थोड़ी सी गलती होगी, पहली बार जम ने दिया, दो बार पेपर आपको इस इंटू 1, 125, तो यह मामला थोड़ा सा हुआ, पहले वाले माइनस 1 भी हो गया, जो गलत थे हो, मैनस 1 हो गया, इसमें से आप लोगों का स्कोर फोड़ा सा घट गया होगा, माली यह बीस कोश्चन गलत हो गया, तो बीस जो पॉस्टिव तो भी निगेटिव में आ गया है, इसने में ने दुबारा बेटा आज पेपर लगा दिया था, कि आप लोगों उसे टिक कर लीजिए, तो ठीक रहेगा, शिष्टी सरकस इंद पिग मसिल के रिमेंस वाइवल फार्दा 6 मन्त, छे महने तक बेटा, पिग की मसिल्स में लारवा जिंदा रहता है, टीनिया सोले टीनिया सोले मेटा डेश्री ट्रेक्ट नहीं होता है, हुक्स पाए जाते है, बाहर से सिंग्मेंटेशन होता है, all of this is correct, टीनिया का अगर आप फीगर देखोगे तो अपने आप सारीची निकलाएंगी, बोथ अल्टरनेशन आप जन्रेशन और अल्टरनेशन आप होस्ट, आप जन्रेशन भी और होस्ट भी यह फेश्योला में मिलेगा बेटा, फेश्योला में, अल्टरनेशन आप जन्रेशन में मिलेगा और होस्ट भी मिलेगा, अल्टरनेशन आप जन्रेशन में बेटा फेश्योला में देखो पांच लारवा है, उसमें रेडिया लारवा, रे इसलिए वहाँ पर जनरेशन भी कहते हैं, होस्ट भी कहा जाता है, इलिए फेशोरा लगते हैं, लाइप सिंगी लाइजेनेरी, एसकेलमन्थीज डिफर फाइनल हैविंग, यस बहुत अच्छा, इसकेलमन्थीज में, सीडो सीलो होती है, सीडो सीलो में, सीडो सीलो में, केवल इसकेलमन्थीज होते हैं, जबकि हम यह कहें, बाइलेटर सिमिंट्री पिलेटिक बाद सभी हो जाते हैं, सिलेटिकल बर्डी तो बहुत की मिलते हैं, यह मिलोंगो, पैरसेटिक फार्म बे, स्क्रिसे इनिफेक्टिवीं पहला और दुसा दोनों एक फर्स्ट लारवा और सेकेंड लरवा दोनों इन फैक्टेइड होते बेटा जनरली सेकं लारवा दोन लारव क्या लगाते हो बेटा रात में क्योंकि जो क्यूलेक्स होता है वो नाक्टर्नल होता है जबकि एडीज जो होता है वो डे में होता है झाल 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 लार्वास और एडल्ट में complete difference पाई जाता है जिसे कि फ्रॉग में होता है लार्वा की morphology, tadpul larva की morphology, इसका habitat, उसका body canadomy और फ्रॉग में complete difference जब हो लार्वा एडल्ट में complete difference होता है तो उसे होलो मेटाबलिक मेटामार्फोसिस कहते हैं लेकिन जब लार्वा में याणि एग से निकलने वाला structure और एडल्ट में ज्यादा difference ना हो जैसा कि काक्रोच के कि इसमें देखा जाता है कि जो एग से निकलना होई structure और निम्फ होता है जिसमें क्योव विंग्स नहीं पाय जाते हैं बस्ट बाकी सब कुछ present होता है तब इसे कहा जाता है पार्वा मेटाबलिक मेटामार्फोसिस जिसमें बहुत माइनूट डिफरेंस होते हैं कि विंग्स नहीं होते हैं एंटैमिलोजी इस तड़ी आफ किसे कहते में इंसेक्ट को कहा जाता है फाइलं ओर ut阪किसे करेटoryजीजर मुझे लगता है जोईन हे नफ्र लगाने पड़ेगा टा इन ओर भी डी सेअफ दीज अश्क्राइश्वन कें से रता है मुझे लगता है बुख लं वोल्ज गिल्स ट्रेटीया गिल्स कोई जिल्स के लाइगी। मुलस्का होते हैं असी कोस्टन नमबर असी का क्या है कैंसर बता रहो क्या बेटा हाँ डिथिरिया कंटिमिलेटर फुर्स होता है असी कोस्टन का इंसेक्ट ठीक है डेविल फिस बेटा मुलस्का में ऑस्फिरिडियम होता है जो कि वाटर को टेस्ट करता है किसको टेस्ट करता है वाटर को कीमो रिशेप्टर कहते हैं क्या कहते हैं कीमो रिशेप्टर कहते हैं ऑस्फिरिडियम तो फूड को एक प्रकास सेलेक्ट या रिजिट करने के बात आती है कि मुझे शेप्टर आस्पूरीडियों बेटा मोलस्कम पाई जाते हैं फिश वन बिलांग टू दा मोलस्का डेविल फिश बेटा डाग फिश इस कोलियोडन है जो कि फिश है सिल्बर फिश लेपिसमा है जो कि आर्थोपोडा है जैली फिश और इलिया है जो कि बेटा एक सिलिन टेटा है विच वन बिलांग टू गैस्टोपोडा इसनेल गैस्टोपोडा को बिलांग करता है बेटा Aristotle lantern की इससgest में प्रिजन दों है। यह दो उसमें प्रिजन्ट होता है। ओफिर वाइडिया में ओफिर वाइडिया का थे बैट यह इस और फांड इन दा सी अरशित में यह मैस्तिकेटिंग अर्गन सोते मैस्तिकेटिंग अर्गन को जा रड़ श्टर्टन लेंटन को यह कोशन पूछा जाता है वीच्वन आकर सिंद एकानОदमेटा इकानОदमेटा में रीडिल स्मेट्री होती बीटा अडल्ट वे रेटियल लादुबा में बाई लेटर स्मेट्री विच इस करेक्टराइज करेक्टरिफ फीचर अधा इकानु दमेटा यह लगाएंगे एमप्रोलिकर सिस्टम इसे वाटर वैसको सिस्टम कहा जाता बीटा ठीक ठीक, एवी सिक्रिशन बीटा किसमा पाई जाता इकानु बीटा में यह इंटेस्टैंट से अपने पाट को डिफेंस के लिए गट पाट को रिमूब कर देते हैं अल कॉर्डेट्स पॉसेस दा फालूइंग फीचर एक्सेप्ट सभी कॉर्डेटा में यह तीन फीचर पाई जाते हैं इसको छोड़कर एम्नियोन बीटा केवल एम्नियोन यह बीटा रेप्टाइल्स एवीज और मैमल में होता है यह सभी कॉर्डेटा में नहीं होता है एक कॉर्ण वंस टंग कॉर्ण वंस बीटा किसे कहते हैं यह बीटा हेमी कॉर्डेटा का मेंबर्स होता है एक कॉर्ण वर्न किसमें पाया जाता है हेमी ₱ ओडदेटा का होता है को नुमर मेंक हुआ पार जाता था इसा ज़्या ओंशोक था उसका नहीं निंखिटी को एकेसे दो कि सबसेटा क। मुझ की घिरा घर अंजिया आफट만 हुट हुट हबानिया है उचक एक लिक्टु आ फैस भासट वक्लोच्पाई जाती है ऐसी लिए में तों में तों में जाती । जाती है इससीलें बटामाफ्यों को रिक्ट्रफचिर में अमाफ्यूसिज कहा जाता है एक कार अनुद्रा अपाता जा रहे हैं यह बैल युन ग्लॉस लंगक फिसेज में वैटा घ्राइस टू चैंबर होता है नंगक श्यूंपर होता है एम्नियॉब क्या होता है शीग रिदरे अम्नियॉब Koryan, Aleantnois, Oxi 4 membrane होती है, जो embryo के बाहर होती है से extra emin Nuys membrane कहते है या fetal membrane कहते हैं します embryo के, 4 और 4 membrane होती है amnion होती है, Corian होती है amnien twice होत है, yoxic होती है यह reptiles, birds और mammal में होती है इसलिए से amniauds के नाम से जाना जाता है and example E ig prophecy Eignerthas cyclist Petromycin प्रीज एंपरे कहते हैं हैं फिश काइज इक्जाम्प केहते हुद कि और एडेबिल फिरिश वार्टर ठीलो फिर्श्वार्टर एडेबिल वह कौन सी कट्ला कट्ला फिश्टोछ जो खाई इस्टिंग डेज किसे कैते हो बैटा, ट्राइगन को कहते हो लोचिंग डेज के नाम से जानते हो, मिले ड्राइगन को कहते हैं, यह कांट्री को बमुलां Title 국 आलाइड्ज, मिड्वाइड टूडled 10Tube टू का किसे के बैठा, किसे कहते हैं ए Лाइट्डज को डाम मिड़् खार ज एंपिवियंस कैसे होता है एंफिICAोड में इन एंव ini अर्ट के हम कम नहीं होती है अनि अस्य लगलन्फियंस क्या होता है एक्तियोफिस में नहीं पाई जैती इसमें इसमें स्पेसल फीचारेज़ है. parental care कहते हैं. एक उकी parental care कहते है. frog. Frog में क्या नहीं होता है. eyes होती है, lids होती है, hands होती है, finger होते हैं, jazz होते हैं, teeth होते हैं. ear but no pinna. ये answers का character होगा. frog has five fingers and four toes. नहीं four toes and five fingers. फोर फिंगर से फाइट फोर अगले पैर में पिटा चार होते हैं पिछले पैर में पांच है ना तो फोर फिंगर से पांच पीछे पैर में फिंगर चार हो जाएंगे टोस किता हो जाएंगे पांच तो आगले पैर में पिटा चार और पीछे तो आगले पैर के फिंगर के दे पेच्छी वाले को टोस कह देते हैं हाट इस फोर चेमबर रट टैंग कुरको डाइला ठीक आटर टोम केस में पाई जाती हाउस लिजडर में पेटा आटर टोम वह फीचर होता है इसमें हाउस लिजडर में के शिपकरी जोती पूंच को छोड़ देती हैं डिफेंस के लिए ति किंग कोबरा नाजा ति किंग कोबरा नाजा हुंता है किंग कोबरा क्य थीक किंग कॉरवा कराता है थी कीं कोबरा इसे कहते हैं। जलुच कble नेम है कामन इंगिन क्रेद को करेट बीटा बंगेरश को अनुट Always if a Tar कहते हैं गाडियल कहां पायता है फ्रेश वाटर मांने लिविंग फॉसिल इजा कौन सा है रिंकोशी फैलिया विच इस करेक्ट फार इंडियानी स्निक बहुत अच्छा सब कुश्चन बेटा क्लासिफिक सम्वाली सीट आपको देखना उसमें हमने पाइजनास और नान पाइ पाइजनास होते हैं सारे फ्रेश वाटर इसनेक्स होते हैं और नान पाइजनास है यह जरूरी नहीं है ठीक है तो सम्वाब देने वाले बेटाम लोग नदियों में ठीक है नदियों परजेंट होते हैं फीर आएगा विच इस di flightless bird flightless bird की बात करें कें लोग किसे कहते हैं emo emo कैसी birds होती है frightless होती है vertebra having airs 7 birds मetting how again pneumatic bones के इस परिजक्ट होते है pneumatic bones अच्छा pneumatic bones another useful flight adoption in the bird is flight करिए पेसा है मिमेटिक बोन अबन ऐसक दृस फ्लाइट अडिक अडबर इसवाइटशन अड़ल सु मागठ टृस खिर कुल पीषब सांगर कुध Extra caur 的 गार आध को सहेडा सांटर कुं सांट गारस घूम आडब करते हैं रटक लाइट फliक सरह सकेड़ किसमे बीक ये हैं चोंच में दान्थ किसम होती हार के टरीज में साउंड बाक्स किसे कहते हैं मैटा सैरिंग्स को गयते हैं पाउच किसमे पाईजा था मैमेल से मार्शूपील से मैं स्वेट ग्लान एंग्स अधरिश्ट्रेश फिर आफ मैमेल्स आल मैल पाविज उट्रस इव बर्थ तो यंग लाइज नरीश देर यंग ओंस विता मिल्क कंटें थी कोट ओवर देर यंग्स साब इमेल्स कैसे करेक्टर के होते हैं क्या का होगे मैमेली ग्लेंट पाई जाता ह और यंग को बेटा नरीश मेंद देर के हैं वेल्स इमेल्स कैने क्मादब इमेल्स कैने क्मादब इमेरी ग्लेंट पाई जाते हैं यह बेटा बन टूटन्टिव पोश्टन्स थे हां परमालों के ठीक है कौन सा कोश्चन पेटा यह संगीता यहां कोश्चन कहा जा रहा है इस कोश्चन की बात करो ठीक अलब इन में से कौन सा फीचर है जो कि फ्लाइंग में हल्प रता है ठीक तो बेटा इस परकार से हम समने आज कोश्चन पेटा है कल बेटा आप सबकी क्लास नौ बजे या सारज नौ बजे जो भी होगी वो क्लास बेटा एंजीगो इश्पम की चल रही है तो गैनुश्यम का पार्ट कल अम आपको पूरा कराएंगे आगे बढ़ेंगे उस से हम लोग ठीक तो सारे बच्चों इस प्रकार से हम लोगा पेपर भी होता है कोश्चन पेपर डिसकर्शन भी होता है और काफी चीजें हैं जो लोग ठीक पूरा करते हैं एक्सों पचीश कोश्चन बहुत होते हैं मेटा बोलना डिसकर्शन करना कहना बताना आप लोग की बातों को भी शुनना डिसकर्शन पचास पैंतारिस कोश्चन का सफिशेंट होता है एक्सों पचास, एक्सों बीस, एक्सों पचीशन ज्यादा हो जाता है एंसर बताना पड़ता है समय बहुत लगता है लिगे इनिसकर्शन को बढ़ाएंगे बैटा हम लोग आगे चल करके कोई दिक्कत रही है तो फिरहाल बच्चों कल हम लोग इनिसकर्शन पढ़ेंगे आप सब ने बहुत जादा बहुत लंबा शाफ़ा पूरा कर लिया है बाकि जो बच्चा हुआ उसको आगे बनो करते रहेंगे ओके बटा थैंक यू